Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं palak chicken ki recipe. तो चलिए शुरू करते हैं। palak chicken बनाने के लिए हमने एक पैन में पाँच से छः टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक से डेढ़ इंच का दालचीनी का टुकड़ा और एक बादियान का फूल। इसी के साथ हाफ टी स्पून जीरा ऐड करके जीरे को तेल में चटकने देंगे। और अब हम इसमें मीडियम साइज़ की दो प्याज ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें चार छोटी हरी मिर्च ऐड करेंगे। तो हरी मिर्च को हमने बारीक काट लिया है। अब हमें प्याज को तेल में तब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर लाइट गोल्डन ना हो जाए। तो इस तरह से प्याज का कलर जब लाइट गोल्डन होने लगे तब तक हमें इसे फ्राई करना है। और इस स्टेज पर हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर 500 ग्राम चिकन लिया है। अब हमें चिकन को तेल में हाई फ्लेम पर तब तक फ्राई करना है जब तक इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिकन का कलर ऑफ वाइट होने लगा है। तो इसका कलर चेंज होने तक हमने इसे प्याज के साथ तेल में अच्छे से फ्राई कर लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक लिया है और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर। लाल मिर्च की क्वांटिटी हमने यहाँ पर कम रखी है क्योंकि हमने इसमें छोटी हरी मिर्च का इस्तेमाल भी किया है। इसी के साथ हम इसमें एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड कर देंगे। और इन मसालों को हम चिकन के साथ तब तक भूनेंगे जब तक इनका कच्चापन दूर ना हो जाए। तो मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमने इनको चिकन के साथ भून लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ के तीन टमाटर लिए हैं और टमाटर को हमने बारीक काट लिया है। आप यहाँ पर टमाटर को कद्दूकस करके भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे थोड़ा और भूनेंगे। तो टमाटर के सॉफ्ट होने तक हमने चिकन को टमाटर और मसालों के साथ अच्छे से भून लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें पालक ऐड करेंगे। तो 500 ग्राम चिकन के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम पालक ली और पालक को पानी से अच्छी तरह धोने के बाद हमने इसे फाइन चॉप कर लिया है। तो यहाँ पर हमने जितनी चिकन की क्वांटिटी रखी है उतनी ही हमने पालक की क्वांटिटी रखी है। और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमें पानी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि पालक में से इसका खुद का पानी रिलीज़ होने लगेगा। तो अब हम इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे।
तो हमने इसे लो फ्लेम पर 20 मिनट के लिए पका लिया है, या फिर इसे तब तक पकाएं जब तक चिकन गल ना जाए। और बीच में हमने इसे एक बार चेक किया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चिकन तो गल चुकी है, लेकिन पालक में से काफ़ी सारा पानी रिलीज़ हो गया है। तो हम गैस की फ्लेम को हाई करके इसका पानी ड्राई कर लेंगे। तो देखिए, हमने इसे हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और भून लिया है। इससे चिकन की भुनाई भी अच्छे से हो गई है और पालक का जो ज़्यादा का पानी है जिसे हमें ड्राई करना था वो हमने ड्राई भी कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने इसके पानी को पूरी तरह ड्राई नहीं किया। अगर आप इसके पानी को पूरी तरह ड्राई करना चाहते हैं तो इसे हाई फ्लेम पर थोड़ा और भून लें। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर ऐड करके इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए कितना शानदार हमारा palak chicken बनकर तैयार हुआ है। आप इसे रोटी, पराठे या फिर चावल के साथ सर्व करिए। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करें। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।